Hello guys, welcome to Sameer Patel Public School. How are you friends? Today we see chapter 12 of 7th class Hindi. Aman Shanti Hai dhey Hamara. Watch the video from start to end. If you like the video then please like and share. Aman Shanti Hai dhey Hamara को थोड़ा सा हम एक्सप्लेन कर लेते हैं, ठीक है। Aman Shanti Hai dhey Hamara पाठ का परिचय देख लेते हैं, ठीक है। प्रस्तुत पंक्तियों के माध्यम से प्रस्तुत पंक्तियों के माध्यम से कवि देश की प्रगति और विकास की चर्चा करता है, ठीक है। कवि देश की प्रगति और विकास की चर्चा करता है। कवि कहता है कि हम भारतवासी विश्व को जीतने की आकांक्षा नहीं रखते हैं। कवि क्या कहते हैं कि हम भारतवासी विश्व को जीतने की आकांक्षा नहीं रखते, हम केवल अपनी आज़ादी को बरकरार रखना चाहते हैं। क्या बोलते हैं कि केवल और केवल हम अपनी आज़ादी को बरकरार रखना चाहते हैं। भारत ने नई खोजें तो की ही है, भारत ने नई खोजें तो की ही है, साथ ही संपूर्ण विश्व के सामने वाली सामने अपनी कुशलता का परिचय दिया है, ठीक है। सामने अपनी कुशलता का परिचय दिया है। आज़ादी से पूर्व ही नहीं बल्कि आज भी हम इसके लिए त्याग और बलिदान कर सकते हैं। क्या बोला उन्होंने? आज़ादी से पूर्व ही नहीं बल्कि आज भी हम इसके लिए त्याग और बलिदान कर सकते हैं। जब हमने पोखरण में परमाणु परीक्षण किया था तो सारा विश्व हैरान रह गया था, ठीक है। क्या बोल रहे हैं कवि? जब हमने पोखरण पोखरण में परमाणु परीक्षण किया था तो सारा विश्व हैरान रह गया था। हम आज भी उन शहीदों को याद करते हैं, हम आज भी उन शहीदों को याद करते हैं जिन्होंने देश को आज़ाद कराने के लिए अपने प्राण को त्याग दिया, अपने प्राण को आहुति दे दी। भारत ने भारत में अनेक प्रकार की जातियाँ तथा भाषा है, ठीक है। भारत में अनेक प्रकार की जातियाँ तथा भाषा भाषी है तथा विभिन्न धर्म विद्यमान है तथा विभिन्न धर्म विद्यमान है, फिर भी हम कभी टूट नहीं पाएँगे। कवि क्या बोलते हैं कि फिर भी कभी हम टूट नहीं पाएँगे। भारत के प्रत्येक जन में देश के प्रति गर्व तथा स्वाभिमान भरा है। आदिकाल से न जाने कितने लोगों ने भारत पर राज्य किया है, ठीक है। कवि क्या कहते हैं कि आदिकाल से न जाने कितने लोगों ने भारत पर राज किया है, किंतु वर्तमान में हम विशुद्ध हो चुके हैं, किंतु वर्तमान में हम विशुद्ध हो चुके हैं। यहाँ का मानव अब महात्मा बुद्ध की तरह तटस्थ है। यहाँ का मानव अब महात्मा बुद्ध की तरह तटस्थ बन चुका है।
अमन शक्ति है ध्येय हमारा है, अमन शक्ति है ध्येय हमारा है। ठीक है, अब हम वस्तुनिष्ठ प्रश्न देख लेते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट का क देख लेते हैं, सही जोड़ी बनाइए। हमें यहाँ पर सही जोड़ी मैच करना है। ठीक है, वन साइड दिया गया है one two three four five और इधर दिया गया है क ख ग घ ण। ठीक है, इन दोनों को हमें मैच करना है। ठीक है, फर्स्ट में क्या दिया गया है, कला। कला का आ जाएगा, कला का राइट आंसर आ जाएगा कौशल, कला का कौशल आ जाएगा। त्याग, त्याग का आ जाएगा, त्याग का राइट आंसर आ जाएगा बलिदान। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं विश्व, थर्ड नंबर पे दिया गया है विश्व, विश्व का राइट आंसर आ जाएगा विजय, विश्व का राइट आंसर आ जाएगा विजय। धरा, धरा का राइट आंसर आ जाएगा गगन, धरा का राइट आंसर आ जाएगा गगन। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं फल, फल का राइट आंसर आ जाएगा फूल, फल का राइट आंसर आ जाएगा फूल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उपयुक्त शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ठीक है, हमें यहाँ पर जो ब्रैकेट में वर्ड गिवन है, हमें यहाँ पर ब्रैकेट में जो वर्ड गिवन है वह हमें ब्लैंक जगह पर फिल करना है। ठीक है, जो कि हमें ब्लैंक जगह पर फिल करना है। ठीक है, फर्स्ट नंबर पे दिया गया है विश्व विजय तो नहीं चाहता है ध्येय हमारा, विश्व विजय तो नहीं चाहता है डैश डैश है ध्येय हमारा। तो यहाँ पर राइट आंसर आ जाएगा अमन शक्ति, अमन शक्ति है ध्येय हमारा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं सेकंड नंबर पे, हमने जब भी कदम बढ़ाया कला नहीं डैश डैश दिखलाया है। ठीक है, क्या बोलता है कि हमने जब भी कदम बढ़ाए हैं कला नहीं डैश डैश दिखलाया, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा कौशल। किसे पढ़ेंगे इसको, हमने जब भी कदम बढ़ाया कला नहीं कौशल दिखलाया है। धरा गगन युग से करते अमर डैश डैश की जयकारा। थर्ड नंबर पे आ जाएगा शहीदों। किसे पढ़ेंगे इसको, धरा गगन युग युग से करते अमर शहीदों की जयकारा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं विविध भांति के डैश डैश से भरा भरा है हरा भरा अपना नंदन, तो इसका आ जाएगा, इसका राइट आंसर आएगा विविध भांति से के डैश डैश से भरा है, फूलों से भरा है अपना नंदन। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं विपदाओं की प्रमुख, विपदाओं की प्रखर ज्वाला में उपकार, तो यहाँ पर राइट आंसर है इसका बुद्ध। ठीक है, फाइव नंबर पे आएगा बुद्ध। नेक्स्ट देखते हैं निम्न क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए। हमें यहाँ पर कुछ क्वेश्चन गिवन है जिसके आंसर हमें वन वर्ड में या एक शब्द में राइट करना है। ठीक है, क नंबर पे दिया गया है, इस कविता के अनुसार हमारा ध्येय क्या है। ठीक है, कविता तो अपन ने पढ़ ली है, अब इसको देखते हैं इसका आंसर क्या जाएगा। इस कविता के अनुसार हमारा ध्येय अमन शक्ति है। ठीक है, इस कविता के अनुसार हमारा ध्येय अमन शक्ति है। नेक्स्ट देखते हैं ख नंबर पे, किस वैज्ञानिक किस वैज्ञानिक परीक्षण ने विश्व को चकित किया है? किस वैज्ञानिक परीक्षण ने विश्व को चकित किया है? इसका आंसर आ जाएगा पोखरण के परमाणु परीक्षण ने विश्व को चकित किया है। पोखरण के परमाणु परीक्षण ने विश्व को चकित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ग नंबर पे, लहराता हुआ झंडा क्या सिखा देता है? इसका आंसर आ जाएगा लहराता हुआ झंडा त्याग और बलिदान सिखाता है। ठीक है, त्याग और बलिदान सिखाता है लहराता हुआ झंडा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं घ नंबर पे, हमारे जनमानस से कौन सा दीप जलाकर उजाला किया है? हमारे जनमानस ने कौन सा दीप जलाकर उजाला किया है? इसका आंसर आ जाएगा हमारे जनमानस ने स्वाभिमान कर दीप जलाकर उजाला किया है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं अणा नंबर पे, विपदाओं को की किस ज्वाल में तप कर मानव बुद्ध बना है? विपदाओं की किस ज्वाल में तप कर मानव बुद्ध बना है? इसका आंसर आ जाएगा विपदाओं की प्रखर ज्वाल में तप कर मानव बुद्ध बना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तीन से पांच वाक्यों में लिखिए। हमें यहाँ पर क्वेश्चन आंसर तीन से पांच वाक्यों में हमें राइट करना है। फर्स्ट नंबर पे दिया है, हमने जब भी अपने कदम बढ़ाए हैं का आशय स्पष्ट कीजिए। ठीक है, इसका आंसर आएगा हमने जब भी अपने कदम बढ़ाए का है का आशय है कि भारत ने जब भी जब कभी विकास करने की कोशिश की, जब भी कभी विकास करने की कोशिश की है तो यहाँ की कला कौशल अपने चरमोत्कर्ष पर उभरी है। यहाँ की कला कौशल अपने चरमोत्कर्ष पर उभरी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखा नंबर में, अखिल विश्व चकित हो उठे से कवि का क्या तात्पर्य है? अखिल विश्व चकित हो उठा से कवि का क्या तात्पर्य? इसका आंसर आएगा जब पोखरण में भारत ने परमाणु परीक्षण किया तो।
जब पोखरण में भारत ने परमाणु परीक्षण किया तो भारत की वैज्ञानिक क्षमता को देखकर, भारत की वैज्ञानिक क्षमता को देखकर अखिल विश्व चकित हो उठा है। अखिल विश्व चकित हो उठा है। सारे विश्व ने भारत का लोहा स्वीकार किया था। ठीक है, सारे विश्व ने भारत का लोहा स्वीकार किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर पे, हमें कौन सी चीज़ें बांट पाएगी और क्यों? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया है। क्या बोल रहे क्वेश्चन में, हमें कौन सी चीज़ें बांट पाएगी और क्यों? इसका आंसर आएगा, हमारा देश इतना बड़ा है, यहाँ पर अनेक जातियाँ, यहाँ पर अनेक जातियाँ, विभिन्न प्रकार के धर्म तथा हजारों प्रकार की बोलियाँ विद्यमान है जो हमें बांट नहीं पाएगी तथा जो हमें बांट नहीं पाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं घ नंबर पे, विविधता में एका की माला गुंद गुंद कर संवारने के भाव को स्पष्ट कीजिए। ठीक है, इसका आंसर आ जाएगा कि भारत एक विशाल देश है जहाँ भिन्न भिन्न प्रकार के लोग निवास करते हैं, जहाँ भिन्न भिन्न प्रकार के लोग निवास करते हैं, वैसी विभिन्नता में हम, ऐसी विभिन्नता में हम भारतवासियों ने एकजुटता दिखाई है और भारत का रूप संवारा है, और भारत का रूप संवारा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर पे, Aman Shanti Hai dhey Hamara कविता के आधार पर अपने देश की संस्कृति विशेषता लिख लिखिए। क्या बोल रहे हैं कि Aman Shanti Hai dhey Hamara कविता के आधार पर अपने देश की सांस्कृतिक विशेषताएं लिखिए। इसका आंसर आ जाएगा, भारत एक विशाल लोकतांत्रिक देश है। ठीक है, भारत एक बड़ा लोकतांत्रिक देश है, इसके 28 राज्य और सेवन केंद्र शासित प्रदेश है। यहाँ पर सैकड़ों प्रकार की बोलियाँ बोली जाती हैं, यहाँ पर सैकड़ों प्रकार की बोलियाँ बोली जाती है, कई प्रकार की जातियाँ विद्यमान हैं। ठीक है, कई प्रकार की जातियाँ विद्यमान है, कई प्रकार के धर्म के लोग एक साथ वास करते। भारत विज्ञान तथा कई क्षेत्रों में विकास कर चुका है, विज्ञान तथा कई क्षेत्रों में विकास कर चुका है, फिर भी हमारा अमन शांति की ही प्रमुख ध्येय, फिर भी हमारा अमन शांति ही प्रमुख ध्येय।